बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ पिछले लेक्चर आप लोगों को पसंद आए होंगे। आज मैं आप लोगों के बहुत इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर आई हूँ। आज का जो मेरा टॉपिक है वो विटामिन्स के बारे में है। लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें ताकि आप लोगों को ऐसे ही नॉलेजेबल और इन्फॉर्मेटिव लेक्चर मिलते रहें। तो चलिए लेक्चर की तरफ आते हैं। Water soluble vitamins, vitamin B complex और विटामिन सी है। अगर फैट सॉल्युबल विटामिन्स की बात करें तो vitamin A, vitamin D, vitamin E and vitamin K etcetera है। ठीक है, सबसे पहले हम Vitamin A मतलब फैट सॉल्युबल विटामिन की बात करेंगे। ये जिल्द, आँखों, बालों और नाखूनों की सेहत और खूबसूरती बरकरार रखने में मदद देता है। ये विटामिन आम तौर पर हरी सब्जियों, गाजर, बंद गोभी, टमाटर, गेहूँ, काट मछली के जिगर, दूध और मक्खन में पाया जाता है। अंडे की जर्दी में इसकी बड़ी मिकदार पाई जाती है। फलों में आम, पपीता वगैरह में मिलता है। सब्ज़ पत्तों वाली तरकारियों में एक मादा कैरोटीन होता है जो जिस्म में जाकर Vitamin A में तब्दील हो जाता है। इंसानी जिस्म में इसका 95% ज़ख़ीरा जिगर में होता है। Vitamin A की कमी से लाहक होने वाली बीमारियों जो होती हैं वो कौन कौन सी होती है वो आपको बताऊंगी अभी। इसकी कमी से आँखों की एक बीमारी ज़ेरो ज़ेरोफ्थेल्मिया और कैराटोमैशिया पैदा हो जाता है, जिसमें आँखों की पैदाइश रुक जाती है, आँख का डेला खुश्क हो जाता है और इस तरह बिनाई मुतासर होती है। इसके अलावा आँख में सफ़ेद धब्बे पैदा हो जाते हैं जिन्हें बायोटोट स्पॉट्स कहा जाता है। नाइट ब्लाइंडनेस का मर्ज़ भी Vitamin A की कमी की वजह से होता है। नेक्स्ट, सांस और सीने की कई अमराज पैदा हो सकते हैं। गुर्दे की पथरी भी इसकी कमी से बन सकती है। Vitamin A की कमी की वजह से कील, मुहासे, छाइयाँ, बालों की खुश्की और कमज़ोरी, नाखूनों पर दा, दाने और इसके अलावा जिस्म में Vitamin A की कमी की निशानदेही करती है। जिस्म में इसकी ज़्यादती से शदीद दर्द, सर, मतली और कै, दस्त और जल्द जिल्द जो है वो खुश्क हो जाती है। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की बात करें, vitamin B complex water water soluble vitamin है। विटामिन बी जो है तकरीबन 12 हयातीन में शामिल है। विटामिन बी वन या थायमाइन, विटामिन बी टू या राइबोफ्लेविन, नियासिन, उसके अलावा जो है पायो पायरिडॉक्सिन, उसके अलावा pantothenic, biotin, vitamin B twelve, choline, इसके अलावा आइनोसिटोल, फैलोकिन, उसके अलावा फोलिक एसिड और इसके अलावा पैरामेनोनेरोटिक एसिड। इसके अलावा विटामिन बी वन की बात करें, थायमाइन, ठीक है, विटामिन बी वन इसके अहम ज़राए पॉलिश किए हुए चावलों, गेहूँ और जौ, दालों और दूसरे अनाज हैं। इसकी सबसे ज़्यादा मिकदार ख़मीर में मिलती है। इसके अलावा खुश्क मेवों, दूध और अंडे की जर्दी में भी मिलता है। ये जिस्म में कार्बोहाइड्रेट्स के निज़ाम और इसके इंजज़ाब के लिए ज़रूरी है। ये निज़ाम नफ्स के सेहत के लिए बड़ा ज़रूरी है। अज़लात मज़बूत और हाजमा दुरुस्त रखता है और दिमाग को कुव्वत देता है। इसकी कमी से बेरी बेरी, बदहज़मी, वज़न का घटना, फालिज, दर्शकीका हो सकता है। इसके अलावा आसाबी सोजिश और पेरिकुलर न्यूराइटिस, इनलार्जमेंट ऑफ हार्ट और एडोमेटस वगैरह जैसे अमराज की नुमाया कमी का मुज़हर होते हैं। वज़ हमल के वक्त की विटामिन खिलाने से दर्द काबिल बर्दाश्त हद तक कम हो जाता है। विटामिन बी टू की बात करें, राइबोफ्लेविन, ठीक है, ये जिस्म में बतौर अमल अंगेज़ कैटलिस्ट और हामिल एंजाइम का काम अंजाम देता है। ज़्यादातर खमीर, कलेजी, तिल, गुर्दों, दूध, पनीर और अंडे, गोश्त, पालक और गेहूँ में पाया जाता है। यह हाजमे और निज़ाम असाब के लिए बहुत मुफीद है। ये दूसरी हयातीन के साथ मिलकर हेमोग्लोबिन बनाने में मदद देता है। इसी कमी का असर जिस्मानी नशोनुमा में पड़ता है और ताकत और तवानाई कम हो जाती है। बच्चों के कद छोटे रह जाते हैं, मुंह और नाक में ज़ख़म हो जाते हैं, बाल गिरने लग जाते हैं, आंखों की बीनाई पर बुरा असर पड़ता है और सूज जाती हैं। अगर आंखों के ऑपरेशन से पहले इस हयातीन को इस्तेमाल तो उम्दा नताइज मिलते हैं। जो इन सॉरी जवान आदमी को 106 मिलीग्राम और जवान औरत को 103 मिलीग्राम राइबोफ्लेविन रोज़ाना मिकदार दरकार है। नियासिन और निकोटिनिक एसिड, ये हयातीन जिल्दी और असाबी निज़ाम के लिए बहुत मुफीद है। पनीर, मूंगफली, बादाम, अंडे और दालों वगैरह में इसकी वाफिर मिकदार पाई जाती है। अलबत्ता सबसे ज़्यादा मुर्ग के गोश्त, कलेजी, मछली और ख़मीर में पाया जाता है। इसकी कमी से मर्ज़ पेलेग्रा पैदा हो जाता है, जिसमें जिल्द खुश्क और खुरदरी हो जाती है, ज़ख़म हो जाते हैं, पेट में दर्द होने लगते हैं और आखिर दस्त आने लगते हैं। दिफाई कैफियत में नुमाया अबतरी आ जाती है, डर, खौफ, घबराहट और हाफजा कमज़ोर हो जाता है। इसकी रोज़ाना तकरीबन आठ से चौदह मिलीग्राम मिकदार ज़रूरी है। विटामिन बी ट्वेल्व की बात करें तो कलेजी, झींगे, गुर्दे, मुर्गी, गाय और बकरी के गोश्त में पाया जाता है। अगर हमारी खुराक में रोज़ाना अंडा, दूध और गोश्त शामिल हो तो इसकी कमी नहीं होने पाती और अगर हफ्ते में एक बार कलेजी या गुर्दे खा लिए जाएं तो भी इसका तवाज़ुन बरकरार रहता है। इसकी कमी की वजह से एनीमिया या खून की कमी का मर्ज़ हो जाता है, सांस की तकलीफ़ लाहक हो जाती है। इसकी मिकदार बालिग औरत और मर्द के रोज़ाना तीन माइक्रोग्राम और बच्चों के लिए एक माइक्रोग्राम होनी चाहिए।
फॉलिक एसिड की बात करें तो इसकी कमी से खून पतला और कम हो जाता है। इसकी ज़्यादा कमी हामला औरतों में मिलती है, इसलिए ज़माना हमल में इसका इस्तेमाल नहायत ज़रूरी होता है। ये सब्ज़ पत्तों वाली सब्जियां, अनाज और दालों में पाया जाता है और इसकी ज़्यादा मिकदार कलेजी, सब्ज़ तरकारियों और मछली में मिलती है। रोज़ाना एक बालिग मर्द के लिए 400 माइक्रोग्राम, बालिग औरत को 500 माइक्रोग्राम और हामला औरत के लिए 800 माइक्रोग्राम फॉलिक एसिड का जिस्म में पहुंचना ज़रूरी है। विटामिन सी और एस्कॉर्बिक एस्कॉर्बिक एसिड की बात करें तो ये अमूमन खट्टे ताज़ा फलों, कच्ची सब्जियों और गोश्त में पाया जाता है। इसकी ज़्यादा मिकदार संतरा, लीमू, टमाटर, गाजर, शलजम और हर जो है मिर्च में मिलती है, हरी मिर्च में। ये दांतों और मसूड़ों की तंदुरुस्ती बरकरार रखता है, ज़ख्मों और मुंदमल करने, जरियान खून को रोकने और जिस्म को जरासीमों के मुज़िर असरात से महफूज रखने में मदद देता है। हड्डियों और ब्लड कैपिलरीज की सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है। इसी कमी से स्कर्बूत, ठीक है, मतलब कि स्कर्वी लाहक हो जाता है, जिसमें जिस्म के मुख्तलिफ़ हिस्सों में से खून बह निकलता है, तबीयत चिड़चिड़ी हो जाती है और मुख्तलिफ़ अज़ा में दर्द पैदा हो जाता है। मसूड़े भी इसकी कमी से फूल से जाते हैं और मार्जिनल गिंगिवाइटिस का आर्जा हो जाता है। इसके अलावा अक्सर नकसीर फूट जाती है, फसाद खून और दिल के अमराज भी पैदा हो जाते हैं। इसकी रोज़ाना मिकदार साठ मिलीग्राम होनी चाहिए। विटामिन डी की बात करें तो कार्ड मछली, हैलीबर्ट मछली, शार्क मछली के तेल में सबसे ज़्यादा, इसके अलावा दूध, बालाई और अंडे में होता है। कुदरती तौर पर इसका बड़ा ज़रिया सूरज की रोशनी है। ये कैल्शियम और फास्फोरस की कीमियाई तरकीब व तहलील का काम करता है। ये जिस्म के नामियाती फास्फोरस को मादनी फास्फोरस में तब्दील कर देता है, जो हड्डियों में से मद, हड्डियों से मदद देता है। दांत और हड्डियाँ भी अपनी जो है वो इससे बनते हैं, ठीक है। अगर ये ना हो तो हड्डियाँ नरम, खोखली और टेढ़ी हो जाएं। दांत निकालने के ज़माने में बच्चों को ख़ास ज़रूरत होती है। बूढ़ों में इसकी कमी वाक़ हो तो इनकी हड्डियाँ नरम होकर जाती हैं, तर हो जाती हैं, जिसका असर पहले कमर पर पड़ता है और वो झुक जाती है। इसे हड्डियों का नरम पड़ जाना आ, कहते हैं। ये विटामिन बी दस मुकरकात पर मुश्तमिल होता है, लेकिन इसमें सिर्फ जो है दो डी टू और डी थ्री ज़्यादा अहमियत की हामिल है। विटामिन डी टू या कैल्सीफेरॉल सबसे अहम है और इसका तरीन formula C twenty eight H forty three O H है। ये मुरक्कब जिस्म के अंदर टिश्यूज़ और चर, चर्बियों के जो अर्गोस्ट्रोल पर अल्ट्रा वायलेट शुआओं के अमल से पैदा होता है। बच्चों में विटामिन डी की कमी से सूखे की बीमारी रिकेट पैदा हो जाती है। इसकी रोज़ाना ज़रूरत 400 बैनुल अक़वामी इकाइयाँ हैं।
Vitamin E की बात करें तो ये अंडे की जर्दी, मूंगफली, रोगन जैतून, पिस्ता, दूध, मक्खन, खाहो, सोयाबीन, गोभी, गाजर, आलू, चॉकलेट और खमीरा वगैरह में पाया जाता है। इसकी मौजूदगी अज़लात और असाब को तक़वीत देती है। इसके इस्तेमाल से बांझपन दूर हो जाता है, ठीक है। ये तमाम खानों में होता है और इसलिए अमूमन इसकी कमी नहीं होने पाती। अलबत्ता एक आम आदमी के लिए रोज़ाना इसकी मिकदार पंद्रह मिलीग्राम होनी चाहिए। विटामिन के, आखिरी जो विटामिन की बात करूँगी, सॉरी लेक्चर थोड़ा लंबा हो गया, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर था आप सबके लिए। विटामिन के की बात करें तो ये ज़्यादातर हरी सब्जियों मसलन गोभी, पालक, सोयाबीन और गोश्त में पाया जाता है। ये खून में शामिल होकर एक से मुंजमद होने जैसे कि कोगुलेशन होने की सलाहियत बख्शता है। अगरचे ये जिस्म में ना हो या कमी हो तो खून बह जाने की सूरत में वो मुश्किल से बंद होता है। जिस्म में ये ख़ुद भी पैदा होता रहता है। अगर ये आंतों में जज्ब ना हो सके तो बाइल डक्ट में यरकान का सबब हो जाता है। उम्मीद करती हूँ आज का लेक्चर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो मुझे फ़ीडबैक देना मत भूलिए कि इंशाल्लाह फिर नए लेक्चर के साथ आऊँगी। तब तक अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।